एक खिलाड़ी ऐसा है जिस दिन वो चलता है उस टीम को कोई रोक नहीं सकता, वो fakher zaman है। उस, अब सवाल है पाकिस्तान क्या कर सकता है? क्या पाकिस्तान जो क्रिकेट खेल रहा है इस स्तर को ऊपर लेकर जा सकता है? ये again point to note is कि पाकिस्तान को अपना बेस्ट बचा के रखना है और ये पाकिस्तान की ताकत है। जब जब उस टीम की पीठ दीवार पे लगी, और ये इतिहास में है, माजी में है कि जब जब they've got their backs to the wall ये टीम अच्छा करती है। पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड जो शनिवार का मुकाबला है, कहीं ना कहीं उस मैच पर ही यह सारी बात आ गई है। अगर पाकिस्तान शनिवार को न्यूजीलैंड को हरा देता है
दोस्तों, जैसे कि आपने हाइलाइट्स में देख लिया है, चंद सेकंड के बाद हम मुकम्मल वीडियो की जानिब भी चलेंगे। जैसे कि आपको पिछली सूरत हाल का मालूम है, पाकिस्तान ने बांग्लादेश को शिकस्त दी, उसके बाद साउथ अफ्रीका ने न्यूजीलैंड को हराया और इस मैच के फौरी बाद पाकिस्तान के जो इम्कानात हैं वो नज़र आ रहे हैं सेमीफाइनल में जाने के। और इसके बाद भी पाकिस्तान को न्यूजीलैंड को हराना पड़ेगा, इंग्लैंड को शिकस्त देनी पड़ेगी, तो ही पाकिस्तान सेमीफाइनल में जा सकता है। लेकिन इस तमाम तो सूरत हाल पर एक नई सूरत हाल नज़र आ रही है भारतीय मीडिया में और एक खौफ पाया जाता है पाकिस्तानी टीम का। इस हवाले से हम बात करेंगे मशहूर भारतीय सहाफ़ी Vikrant Gupta क्या कुछ कह रहे हैं पाकिस्तान के सेमीफाइनल के इम्कानात के हवाले से। तो आइए हम चलेंगे वीडियो की जानिब।
तो शायद इस वर्ल्ड कप को जिस ट्विस्ट की जरूरत थी वो आपको मिल गया है। तीन दिन पहले तक ये लग रहा था कि भाई आखिरी चार टीमें तो डिसाइड हो चुकी हैं, वो इंडिया है, वो साउथ अफ्रीका है, वो न्यूजीलैंड है, वो ऑस्ट्रेलिया है, अब बाकी लीग मैचेस का क्या होगा। लेकिन अब मजा आ रहा है क्योंकि न्यूजीलैंड की टीम अचानक से डिप कर गई, वो इंडिया से हारी, वो ऑस्ट्रेलिया से हारी और वो साउथ अफ्रीका से भी आज हार गई। और ये इतनी बड़ी हार थी 190 रन की कि ना सिर्फ न्यूजीलैंड का मोमेंटम टूटा, आ, पाकिस्तान को उम्मीद भी दिखी होगी, क्योंकि अब पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड जो शनिवार का मुकाबला है, कहीं ना कहीं उस मैच पर ही यह सारी बात आ गई है, क्योंकि अभी न्यूजीलैंड और पाकिस्तान में एक जीत और एक हार का फर्क है। न्यूजीलैंड एक जीत आगे है। अगर पाकिस्तान शनिवार को न्यूजीलैंड को हरा देता है तो दोनों टीमें बराबर हो जाएंगी। हां, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप देखना होगा। फिलहाल मुझे लगता नहीं है कि दोनों टीमों को नेक्स्ट स्टेप की फिक्र होनी चाहिए, क्योंकि अभी आप उस मैच का सोचें। सपोज कीजिए शनिवार न्यूजीलैंड पाकिस्तान को हरा देता है तो पाकिस्तान फिर बाहर हो जाता है। लेकिन अगर पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हरा देगा, दोनों टीमें जैसे मैंने कहा आपको बराबर हो जाएंगी। और चूंकि नेट रन रेट में जो बहुत बड़ा फासला था वो 190 रन से न्यूजीलैंड की हार के बाद थोड़ा कम हुआ है। एज्यूम करते हैं कि अगर पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हराए तो वो मार्जिन से हराएगा, नेट रन रेट थोड़ा और कम हो जाएगा। अब दोनों टीमें चार-चार जीत पर पहुंच जाएंगी। फिर न्यूजीलैंड को एक रिलेटिवली आसान टीम मिलेगी श्रीलंका।
अगर वो उसको हरा देते हैं वो पांच जीत पे पहुंच जाएंगे। यहां पर पाकिस्तान को कंपैरेटिवली मुश्किल टीम मिलेगी इंग्लैंड, लेकिन इंग्लैंड जो है वो सुसाइडल मोड में चल रही है। अब दूसरी बात यह भी है ना कि आसान टीम क्या, मुश्किल टीम क्या, भाई अगर आप आखिरी चार की टीम बनना चाहते हो तो आपके सामने कोई टीम मुश्किल नहीं होनी चाहिए। बड़े मैच जीतोगे तो ही आप सेमीफाइनल में जाओगे। तो यह लड़ाई बड़ी दिलचस्प है। फिर है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान को भी ना भूलें क्योंकि अफगानिस्तान भी छह मैचों में तीन मैच जीत चुका है। अगला मैच उनको नीदरलैंड से खेलना है। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि अफगानिस्तान की जीत श्योर शॉट है, बट नीदरलैंड्स भी अच्छा खेल कर आया है। बट अगर आप अफगानिस्तान के फैन हैं, रियलिस्टिकली आप ये सोचते हैं नीदरलैंड्स को हरा सकते हैं भाई, तो भी सात में चार पे पहुंच जाएगा। अब उनको पांचवी जीत जो चाहिए, बड़ी टीम किसी एक को उनको भी अपसेट करना होगा। तो मेरा ये मानना है कि वर्ल्ड कप बड़ा दिलचस्प होता जा रहा है और जहां न्यूजीलैंड वर्सेस पाकिस्तान को मुझे लगता है कि शायद ज्यादा बड़ी इन दोनों के बीच रेस होगी। यह ना भूलें कि न्यूजीलैंड को ना सिर्फ 190 रन की हार मिली है बल्कि उनके खिलाड़ियों को चोट भी लगी है। मैट हेनरी जो उनके नया बॉल डालते हैं, जबरदस्त गेंदबाज हैं, पावर प्ले में विकेटें लेते हैं, उनका स्कैन होगा हैमस्ट्रिंग के लिहाज से। और हैमस्ट्रिंग आप जानते ही हैं कि अगर हल्का सा स्प्रेन भी आता है तो भाई साहब आप हफ्ता बाहर, अगर टीयर आ गया तो आप चार हफ्ते बाहर। यानी कि यह तो तय है कि मैट हेनरी अब पाकिस्तान के खिलाफ शनिवार का मैच नहीं खेलेंगे। लॉकी फर्ग्यूसन को भी चोट लगी है, अब उनका स्टेटस क्या पता नहीं। और साथ ही साथ ये ना भूलें कि जिमी नीशम को भी हाथ पर गेंद लग गई। केन विलियमसन ऑलरेडी बाहर बैठे हैं, तो क्या न्यूजीलैंड काइल जेमिसन को परमानेंटली अंदर लेकर आता है, किसी को सब्स्टिट्यूट करता है? अगर मैट हेनरी का हैमस्ट्रिंग टीयर है तो शायद उनको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो ये तमाम सवाल अब न्यूजीलैंड के पास हैं। अब सवाल है पाकिस्तान क्या कर सकता है? क्या पाकिस्तान जो क्रिकेट खेल रहा है इस स्तर को ऊपर लेकर जा सकता है? ये again point to note is कि पाकिस्तान जो तीन मैच खेला है, जीता है, वो एक बांग्लादेश रिलेटिवली आसान टीम, श्रीलंका रिलेटिवली आसान टीम और नीदरलैंड्स रिलेटिवली आसान टीम, इनके खिलाफ खेला है, इनको हराया है। अच्छी बात उनके लिए यह है कि शाहीन शाह अफरीदी और वसीम जूनियर ने पिछले मैच में विकेटें ली। उनकी कमजोरी है उनके स्पिन गेंदबाज। पाकिस्तान अगर नई गेंद से विकेटें लेता है तो बीच में आके अगर स्पिनर पिट भी जाते हैं तो एंड में आके वसीम जूनियर, हारिस राउफ और शाहीन अफरीदी आके विकेटें ले लेते हैं। लेकिन इनकी दिक्कत है अगर ऊपर से विकेटें नहीं मिलेंगी तो भाई वो कैसे बीच में आके रुकेंगे? बीच में तो अगर न्यूजीलैंड की टीम आप नहीं रोक पाए तो ये साढ़े तीन सौ बोर्ड पे लगा देंगे। ये मुझे लगता है कि पाकिस्तान को देखना होगा। fakher zaman की लोग बात करते हैं, अचानक से ऐसा नहीं है कि fakher zaman को इन्होंने नाजायज बाहर बिठाया था, भाई उनको चोट थी या था, उससे पहले डिबेट भी था कि फखर अरसे से रन नहीं बनाकर आ रहे थे। लेकिन मैंने हमेशा यह माना है कि पाकिस्तान की टीम में एक खिलाड़ी ऐसा है जिस दिन वो चलता है उस टीम को कोई रोक नहीं सकता, वो fakher zaman है। उस दिन उन्होंने दिखाया भी और जहनी तौर पर भी वो I think ज्यादा कंफर्टेबल महसूस कर रहे होंगे। बाबर के रन नहीं है, बाबर को तो रन बनाने होंगे। रिजवान भी एक उनके ठीक ठाक मैच विनर है। तो पाकिस्तान को अपना बेस्ट बचा के रखना है और ये पाकिस्तान की ताकत है। जब जब उस टीम की पीठ दीवार पे लगी, और ये इतिहास में है, माजी में है कि जब जब they've got the backs to the wall, ये टीम अच्छा करती है। हाँ, ये वाली टीम, मतलब जो करंट टीम है, उसका हमने कभी ऐसा देखा नहीं है रूप, लेकिन इस बार चूंकि वो थोड़ा सा खुल के खेले, थोड़ा सा निडर होके खेले, फियरलेस खेले, तो अच्छा खेले, लेकिन वो बांग्लादेश के खिलाफ था। सो पाकिस्तान क्या वो अपना बेस्ट बचा के रख रहे हैं, उस पर बहुत डिपेंड करेगा। और सारा का सारा मुझे लगता है खेल जो है वो न्यूजीलैंड वर्सेस पाकिस्तान पे आ जाएगा। अगर न्यूजीलैंड जीत गया तो न्यूजीलैंड सेमीफाइनल में है, वो श्रीलंका को भी हरा देगा। लेकिन अगर पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को हरा दिया तो फिर आप देखिए न्यूजीलैंड का कुछ नहीं पता, वो लगातार चार मैच हार चुके होंगे और पाकिस्तान का भी कुछ नहीं पता, उसके बाद वो न्यूजीलैंड के बाद इंग्लैंड को भी फेंटा लगा सकते हैं। तो ये बड़ा दिलचस्प है और आने वाले दिन जो हैं I think हमें अच्छी बात है कि बड़े बड़े मैच देखने को मिलेंगे। और कभी कभी क्या होता है ना कि एक जीत आपको मोमेंटम दे देती है, कभी कभी विपरीत परिस्थितियां, यानी कि जहां पर आप नीचे फंस गए हो आप, क्योंकि fakher zaman ने ना अग्रेसिव बैटिंग की, अब्दुल्ला शफीक और fakher zaman की जोड़ी ऐसा लग रहा है कि, बट अब इंपॉर्टेंट चीज यह है कि इसके साथ ही पाकिस्तान के लिए अब क्वालिफिकेशन बड़ी सिंपल है कि जी वो अगले दोनों मैच जीतें। अब दोनों मैच किसके साथ है? एक मैच है न्यूजीलैंड के साथ, एक मैच है इंग्लैंड के साथ। अब इंग्लैंड वाला मैच मैं फिर भी मानता हूं कि पाकिस्तान शायद कोलकाता में हो सकता है कि उनको हरा दे, क्योंकि इंग्लैंड का ना आजकल सुसाइडल मोड में क्रिकेट खेल रही है। लेकिन सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हरा सकता है बैंगलोर में, जहां पर हाई स्कोरिंग मैच होगा। हाई स्कोरिंग मैच का मतलब होता है कि जब आप नई गेंद पर विकेटें नहीं लेते तो बीच में पिटाई बहुत होती है। तो इस पूरे वर्ल्ड कप में आपने पैटर्न देखा है कि पाकिस्तान को नई गेंद के साथ जब जब विकेटें मिली हैं उन्होंने थोड़ा सा बेहतर परफॉर्म किया। जैसे और fakher zaman की सबसे बड़ी क्वालिटी है कि जब वो खेलेंगे, अगर fakher zaman ने सत्तर अस्सी गेंदें खेलनी है ना, वो इनवेरिएबली पाकिस्तान को ऐसा स्टार्ट दे देंगे जहां से उनके मिडिल ऑर्डर को थोड़ी सी आसानी होगी। तो ये है जी फिलहाल सूरत हाल।